केंद्रीय मंत्री और संबलपुर लोकसभा सीट से भाजपा के उम्मीदवार धर्मेंद्र प्रधान ने आज पार्टी के चार अन्य हेवीवेट नेताओं के साथ भुवनेश्वर में एक संवाददाता सम्मेलन को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने नवीन पटनायक सरकार पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि नवीन पटनायक के 25 वर्ष के शासन में ओडिशा आज बहुत पीछे चला गया है, जबकि इस समयावधि में तो पूरा एक युग बदल जाता है। ओडिशा में पहले चरण के तहत मतदान जारी है। सुबह से ही मतदान केंद्रों में मतदाताओं की भीड़ जुटने लगी है। पहले चरण के मतदाताओं में पुरुषों के मुकाबले महिलाएं अधिक हैं। तीस लाख सत्तानवे हजार पाँच सौ सत्ताईस पुरुष मतदाता हैं, जबकि इकतीस लाख नवासी हजार साठ महिला मतदाता हैं। छह सौ पैंतीस तृतीय लिंग के मतदाता हैं। सैंतीस लोकसभा और दो सौ तैंतालीस विधानसभा उम्मीदवारों के भाग्य का फैसला बासठ लाख सत्तासी हजार मतदाता करेंगे। ओडिशा में लोकसभा चुनाव के पहले चरण के लिए वोटिंग जारी है। मतदाता उत्साहित हैं, लेकिन कई जगहों पर ईवीएम मशीन में खराबी आने की वजह से उन्हें परेशानी भी उठानी पड़ रही है। कोरापुट में जिलाधीश और उनकी पत्नी समेत जिला पुलिस अधीक्षक और उनकी पत्नी को भी मतदान करने के लिए करीब एक घंटे तक का इंतजार करना पड़ा। ओडिशा में आज पहले चरण के तहत मतदान हो रहा है। इस बार का थीम वोट दे रहा ओडिशा है। चुनाव को लेकर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। हर जगह शांतिपूर्ण ढंग से मतदान हो रहा है। मौसम भी ठीक रहने के कारण कतारों में खड़े लोगों को खास परेशानी नहीं हो रही है। आज यानी सोमवार 13 मई को ओडिशा में प्रथम चरण और देश के चौथे चरण का चुनाव होगा। इसी के चलते छत्तीसगढ़ की सीमा से सटे दक्षिण ओडिशा के जिलों में सुरक्षा व्यवस्था जोरदार और कड़ी की गई है। पुलिस और सुरक्षा बल के जवान सीमावर्ती जिलों में पूरी तरह से अलर्ट पर हैं और किसी भी गड़बड़ी से निपटने के लिए पूरी तरह तैयार हैं। 15 मई की सुबह बीजद सुप्रीमो मुख्यमंत्री नवीन पटनायक और गृह मंत्री अमित शाह चुनावी सभा करेंगे। सीएम पटनायक की चुनावी सभा सेक्टर तेरह मिलन मैदान में आयोजित होगी तो वहीं गृह मंत्री अमित शाह हवाई अड्डा मैदान के पास चुनावी सभा करेंगे। भाजपा और बीजद की ओर से इन 15 मई को होने वाली चुनावी सभा के लिए तैयारियां शुरू कर दी गई हैं।
दो दिन पहले ही ओडिशा में तीन तीन जनसभा एवं रोड शो करने के बाद एक बार दोबारा से पीएम मोदी ने ओडिशा आने की तैयारी कर ली है। प्रधानमंत्री पुरी में रोड शो करेंगे और कटक एवं अनुगुल में जनसभा को संबोधित करेंगे। इससे पहले भी प्रधानमंत्री बीते शुक्रवार को ओडिशा दौरे पर आए थे और उन्होंने संबोधन में सीधे तौर पर नवीन पटनायक सरकार पर हमला बोलना था। पीएम मोदी ने शनिवार को बलांगीर में चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए ओडिशा सरकार पर हमला बोला। उन्होंने कहा कि बीजू जनता दल सरकार के विदा लेने का समय आ गया है और इनका काउंटडाउन शुरू हो गया है। पीएम मोदी ने कहा कि क्योंकि पूरा ओडिशा एक स्वर में बोल रहा है, राज्य में पहली बार डबल इंजन की सरकार बनने का भी दावा किया। कंधमाल के फुलवाणी में प्रधानमंत्री मोदी के पहुंचते ही मोदी मोदी के नारे से क्षेत्र गुंजायमान हो गया। प्रधानमंत्री ने यहां भी ओडिया से संबोधन की शुरुआत की। प्रधानमंत्री ने कहा कि कल से ही यहां मां नारायणी का उत्सव शुरू हुआ है। आज मेरा सौभाग्य है कि कंधमाल आते ही मुझे ऐसे आशीर्वाद मिले हैं जो मैं जीवन भर भूल नहीं सकता। पुलिस ने सोमवार को कहा कि यहां छह निजी अस्पतालों को ईमेल के जरिए बम की धमकी मिली थी, जिसके बाद पुलिस ने शहर के इन अस्पतालों में डॉग स्क्वाड और बम निरोधक टीमों के साथ व्यापक तलाशी अभियान शुरू किया। एक वरिष्ठ पुलिस अधिकारी ने कहा ने इन अस्पतालों के परिसर के अंदर कोई संदिग्ध वस्तु नहीं मिली। यह एक फर्जी धमकी थी। दरअसल माधवी लता का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। इस वीडियो में वह मतदान केंद्र पर मतदान के लिए बैठी महिलाओं के वोटर आईडी चेक करती नजर आ रही हैं। इस दौरान माधवी लता महिलाओं से उनका बुर्का हटवाकर भी देख रही हैं। वीडियो हैदराबाद के पुराने शहर के एक मतदान केंद्र का बताया जा रहा है। हालांकि दैनिक जागरण वीडियो की पुष्टि नहीं करता है। पाकिस्तान और चीन को करारा जवाब देने के लिए भारत अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक ऐतिहासिक कदम उठाने जा रहा है। विश्वसनीय सूत्रों ने बताया है कि ईरान और भारत के बीच महत्वपूर्ण चाबहार बंदरगाह समझौते पर हस्ताक्षर होंगे। इसके लिए केंद्रीय मंत्री सर्बानंद सोनोवाल सोमवार को ईरान के लिए रवाना हो गए हैं। बता दें कि इस समझौते के बाद भारत एक दशक के लिए चाबहार बंदरगाह का प्रबंधन संभालेगा। महिला ट्रेन चालकों ने ड्यूटी के दौरान वॉशरूम ब्रेक का अनुरोध करने के लिए वॉकी टॉकी का उपयोग करने के शर्मनाक और असुरक्षित चलन का विरोध किया है।
एक महिला लोको पायलट ने कहा कि यदि हमें शौचालय जाने के लिए अनुरोध करना होता है तो हमें पुरुष लोको पायलट को बताना होता है, जो स्टेशन मास्टर को सूचित करता है। फिर स्टेशन मास्टर इसे आगे नियंत्रण विभाग को बताता है। इसरो अध्यक्ष एस सोमनाथ ने कहा है कि भारतीय अंतरिक्ष उद्योग विकास के नए क्षेत्र के रूप में देश में प्राइवेट क्षेत्र को अद्भुत अवसर मुहैया करा रहा है। इसरो द्वारा विकसित तकनीक से प्राइवेट क्षेत्र की 400 कंपनियों को लाभ हुआ है। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार ने अंतरिक्ष क्षेत्र को अगले पाँच दस वर्षों में 9 से 10 अरब डॉलर का उद्योग बनाने की परिकल्पना की है। रक्षा संबंधों की मजबूती के लिए भारत और फ्रांस सोमवार से संयुक्त सैन्य अभ्यास शक्ति का सातवां संस्करण शुरू करने जा रहे हैं। मेघालय के उमरोई क्षेत्र में यह अभ्यास 26 मई तक चलेगा। इससे पहले chief of defence staff Anil Chauhan अप्रैल के 22 से 25 तक फ्रांस का दौरा कर चुके हैं। भारतीय सेना ने कहा कि इस अभ्यास का लक्ष्य दोनों पक्षों की संयुक्त सैन्य क्षमता को बढ़ाना है। मणिपुर पुलिस ने कांगपोकपी पुलिस स्टेशन में तैनात चार पुलिसकर्मियों के अपहरण और उन पर हमला करने के आरोप में मैती संगठन अरामबाई तेंगगोल से जुड़े दो लोगों को रविवार को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने कहा कि चार पुलिसकर्मियों का शनिवार रात इम्फाल पूर्वी जिले में राष्ट्रीय राजमार्ग दो पर अपहरण कर लिया गया, जब वे इम्फाल से कांगपोकपी जा रहे थे। एस जयशंकर ऑन चाइना विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहा कि आज चीन के साथ हमारे रिश्ते सामान्य नहीं हैं, क्योंकि सीमावर्ती इलाकों में शांति भंग हो गई है। इसलिए वह प्रधानमंत्री उम्मीद जता रहे थे कि चीनी पक्ष को यह एहसास होना चाहिए कि मौजूदा स्थिति उसके भी हित में नहीं है। भारत तथा चीन के बीच शांतिपूर्ण संबंध पूरे क्षेत्र और दुनिया के लिए महत्वपूर्ण हैं। उम्मीदवारों में से लगभग 18 प्रतिशत पर गंभीर आपराधिक मामले लंबित हैं। इनमें हत्या हत्या की कोशिश, महिलाओं के खिलाफ अपराध और नफरत फैलाने वाले भाषण से संबंधित मामले हैं। एडीआर और नेशनल इलेक्शन वॉच ने पांचवें चरण में चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवारों द्वारा दायर किए गए हलफनामों का विश्लेषण किया। 33 प्रतिशत उम्मीदवार करोड़पति हैं।
बीते वर्ष चीन भारत का सबसे बड़ा कारोबारी साझेदार रहा है। इस दौरान दोनों देशों के बीच द्विपक्षीय कारोबार 118.41 अरब डॉलर रहा है। यह बात वैश्विक कारोबार पर शोध करने वाली एजेंसी जीटीआरआई की नई रिपोर्ट में कही गई है। रिपोर्ट के अनुसार बीते पाँच वर्षों के दौरान अमेरिका को भारत से होने वाला निर्यात सैंतालीस दशमलव नौ प्रतिशत बढ़कर सतहत्तर दशमलव पाँच दो अरब डॉलर हो चुका है। जयराम ने एक्स पर पोस्ट किया, प्रधानमंत्री से बहस का निमंत्रण स्वीकार करते हुए राहुल गांधी द्वारा पत्र लिखे एक दिन बीत चुका है। तथाकथित छप्पन इंच के सीने ने अभी तक निमंत्रण स्वीकार करने की हिम्मत नहीं जुटाई। जयराम ने प्रधानमंत्री द्वारा दिए जा रहे साक्षात्कारों को भी प्रायोजित बताया। कहा कि उनके द्वारा अखबारों और टीवी चैनलों को दिए जा रहे साक्षात्कार सुनियोजित हैं। प्रियंका चोपड़ा और उनके पति व अमेरिकन सिंगर निक जोनास ने मदर्स डे के मौके पर सोशल मीडिया पर एक खूबसूरत पोस्ट लिखा है। प्रियंका ने मां बनने की खुशी जाहिर की और सासू मां को मालती की परवरिश में साथ देने के लिए धन्यवाद भी किया। प्रियंका की तरह निक भी अपनी सास पर प्यार लुटाने में पीछे नहीं रहे। Kingdom of the Planet of the Apes collection Hollywood फिल्मों का शोर घरेलू बॉक्स ऑफिस के साथ ही इंटरनेशनल मार्केट में भी खूब देखने को मिलता है। पिछले शुक्रवार रिलीज हुई Kingdom of the Planet of the Apes दुनिया भर में धमाल मचा रही है। फिल्म को लेकर ऑडियंस ने पॉजिटिव रिस्पांस दिया है। Kingdom of the Planet of the Apes ने इंटरनेशनल मार्केट में गर्दा उड़ा दिया है। सुशांत सिंह राजपूत के निधन के बाद उनकी गर्लफ्रेंड रही रिया चक्रवर्ती काफी सुर्खियों में रहीं। उनको जेल भी जाना पड़ा था। अब अभिनेता की चौथी डेथ एनिवर्सरी से पहले उन्होंने एक क्रिप्टिक पोस्ट किया है। इस पोस्ट को देखने के बाद कुछ यूजर्स रिया चक्रवर्ती की तारीफ कर रहे हैं तो कुछ उन्हें ट्रोल कर रहे हैं। सुचित्रा पिल्लई ने सालों बाद प्रीति जिंटा के बॉयफ्रेंड को डेट करने पर चुप्पी तोड़ी है। प्रीति जिंटा के एक्स बॉयफ्रेंड संग रिलेशनशिप में रहने को लेकर सुचित्रा पिल्लई को बॉयफ्रेंड स्नैचर कहा गया था। इस आरोप के बाद अब सुचित्रा ने प्रीति और उनके बॉयफ्रेंड के बीच ब्रेकअप की कहानी बयां की है। जानिए एक्ट्रेस ने क्या कहा है।
सनी देओल आज यानी 13 मई को अपना बर्थडे सेलिब्रेट कर रही हैं। एक्ट्रेस ने फिल्म जिस्म दो के साथ बॉलीवुड में कदम रखा था और अब एक जाना माना नाम बन चुकी हैं। एक्ट्रेस के कर्णजीत कौर वोहरा से सनी देओल बनने का सफर बेहद दिलचस्प है। यहां तक कि उनकी बायोपिक भी बन चुकी है। बॉलीवुड में अपनी काबिलियत के दम पर अलग मुकाम हासिल करने वाली अभिनेत्री दिया मिर्जा ने कई फिल्मों में काम किया है। दिया मिर्जा को उनकी पहली फिल्म रहना है तेरे दिल में से खूब सुर्खियां बटोरी थी और आज भी उन्हें कई लोग इस फिल्म की हीरोइन के तौर पर जानते हैं। मनीषा कोइराला बॉलीवुड की बेहतरीन एक्ट्रेस में से एक रही हैं। हालांकि कई हिट फिल्में करने के बाद उन्होंने इंडस्ट्री से ब्रेक ले लिया था, जिसकी वजह उनकी कैंसर की बीमारी थी। अब हीरा मंडी के बाद उन्होंने एक्टिंग में वापसी की है। इसके साथ ही अब उन्होंने सालों बाद कैंसर बीमारी को लेकर अपना दर्द भी जाहिर किया है। इस नियम के तहत ये देखा जाता है कि क्या बल्लेबाज जानबूझकर फील्डर द्वारा फेंकी गई थ्रो के बीच में आया और अपने आप को रन आउट होने या फील्डिंग में रुकावट डालने की कोशिश की। जडेजा के मामले में तीसरे अंपायर ने पाया था कि जडेजा जानबूझकर थ्रो के बीच में आए, ये जानते हुए कि गेंद कहां जा रही है। इसी कारण उन्हें आउट दिया गया। आरसीबी ने रविवार को खेले गए मैच में दिल्ली कैपिटल्स को मात दी। ये मैच आरसीबी ने सैंतालीस रनों से अपने नाम किया। ये आरसीबी की लगातार पांचवीं जीत है। इस जीत के बाद उसके पांच मैचों में तेरह अंक हो गए हैं और अभी उसे एक मैच और खेलना है। प्लेऑफ में जाने के लिए उसे आखिरी मैच में जीत के अलावा किस्मत का भी साथ चाहिए। चेन्नई सुपर किंग्स के पूर्व दिग्गज क्रिकेटर ने कहा कि भविष्य में हो सकता है कि चेन्नई में एमएस धोनी के मंदिर बने। चेन्नई सुपर किंग्स ने रविवार को आईपीएल 2024 के इकसठवें मैच में राजस्थान रॉयल्स को पांच विकेट से मात दी और प्लेऑफ में पहुंचने की अपनी उम्मीदों को जिंदा रखा। सीएसके की टीम आईपीएल 2024 की पॉइंट्स टेबल में चौथे स्थान पर है।